चंडीगढ़ के हालू माजरा में बीते 19 जनवरी को एक 8 साल की मासूम बच्ची अचानक गायब हो जाती है। हालांकि उसकी डेड बॉडी रिकवर कर ली गई है। जहां हम मौजूद हैं उसके बिल्कुल ये बनाया गया है पब्लिक शौचालय सरकारी, और इसके बिल्कुल बैक साइड में तस्वीरें कोशिश करेंगे दिखाने की जो बच्ची की डेड बॉडी यहां से मिली है। हालांकि परिजनों के शिनाख्त के बाद उसको अब मॉर्चरी में रखवा दिया है, लेकिन काफी कुछ इसमें निकलता नजर आ रहा है जो कि अब पुलिस इन्वेस्टिगेशन कर रही है। पुलिस की पूरी टीमें इसमें जांच करती नजर आ रही हैं। अभी तक मिली जानकारी के मुताबिक बच्ची को मारकर उसका मर्डर करने के बाद जो आरोपी था वो यहां पर आया। इस जंगल है क्योंकि बिल्कुल बैक साइड झाड़ियां हैं, जंगल है, बिल्कुल खाली एरिया है, और इसी जगह से ले जाकर उसने बच्ची को, क्योंकि जो सीसीटीवी में आया है पुलिस की इन्वेस्टिगेशन में कि एक ब्लैक कलर के बैग में उसने पहले बच्ची की हत्या की और ब्लैक कलर के बैग में उस बच्ची को पैक करके इसी जगह इसी जगह लाकर यहां पर फेंक कर यहां से फरार हो गया। हालांकि पुलिस अब पूरी इन्वेस्टिगेशन करती नजर आ रही है इसी जगह पर आकर, क्योंकि जहां पर बच्ची का कत्ल हुआ वहां से लेकर यहां तक करीब आधा किलोमीटर का एरिया है और वो पैदल लेकर, जो अभी तक सामने आ रहा है कि पैदल लेकर आया होगा बच्ची को पूरी तरह से पैक करने के बाद, मर्डर करने के बाद। ये पूरी झाड़ी झाड़ियां हैं, पूरा जंगल एरिया है, यहां पर कोई आवाजाही नहीं है किसी भी तरह से, और यहीं पर फेंक कर वहां से फरार हो गया। पुलिस लगातार इसमें तलाश रही थी बच्ची को, और जब लगातार ऑपरेशन किया जा रहा था, जब ऑपरेशन किया गया, पुलिस यहां पर पूरा सर्च ऑपरेशन कर रही थी, तभी पुलिस को यहीं से बच्ची, 8 साल की मासूम बच्ची का शव बरामद हुआ है। हालांकि पुलिस ने बच्ची के शव को मॉर्चरी में रखवा दिया गया है, उसका पोस्टमार्टम किया जाएगा। हालांकि कैसे पूरा ये मर्डर हुआ, किस तरह से, पूरी सारी चीजें अभी मेडिकल में आना बाकी है, लेकिन पुलिस को कई क्लूज मिले हैं जिसको लेकर लगातार पुलिस इन्वेस्टिगेशन कर रही है। कई जो घर हैं उनकी जांच की गई थी, एक घर में से खून से सने गद्दे भी रिकवर किए गए हैं और भी कई चीजें रिकवर की गई हैं, उस पर भी पुलिस काम कर रही है। लेकिन बड़ी ही बेरहमी से एक 8 साल की मासूम बच्ची का आखिर कत्ल क्यों किया गया, यह भी एक बहुत बड़ा अभी सस्पेंस बना हुआ है जिसको लेकर लगातार पुलिस इन्वेस्टिगेशन करती नजर आ रही है। हालांकि अभी पुलिस किसी भी तरह से कोई बातचीत करती नहीं नजर आ रही, लेकिन बहुत सारी चीजें इसमें निकलकर सामने आ रही हैं कि बच्ची को, 8 साल की मासूम बच्ची को मारकर उसको पैक कर कर और यहां पर जंगलों में लाकर फेंक दिया जाता है। इस पूरे मामले में इन्वेस्टिगेशन की जा रही है और अभी कई चीजें निकलकर सामने आ रही है कि आखिर कातिल कौन है। चंडीगढ़ से कैमरामैन विनोद कुमार के साथ मनोज राठी, News18।